जय श्री राम, कैसे हो आप सभी? तो लोगों ने पूछा ये कि हवन के विषय में है ना, कि लोग जाते तो हैं, बहुत लोग, हर एक प्रकार के लोग वहाँ पे पहुँचते हैं और पहुँच के ज़रूरी नहीं है कि अपने विषय में पूछे, है ना, परिवार के किसी भी लोगों के बारे में वो पूछ सकते हैं, इसमें कोई बंदिश नहीं है। पर ऐसा नहीं कि मैं किसी अननोन पर्सन के विषय में कुछ जानकारी ले रहा हूँ और गुरुजी दे दें, ऐसा नहीं होता। अपने परिवार के लोगों के कुछ कष्टों का निवारण चाहिए तो गुरुजी बताते हैं, पहली बात। दूसरी बात कि पूछने तो सभी लोग पहुंच जाते हैं, पर क्या हवन भी वही लोग करेंगे, रामायण भी वही करेंगे, अमावस्या भी वही करेंगे? तो अमावस्या भी घर के कोई एक व्यक्ति कर लेते हैं, है ना। लेकिन जो ये कहा जाता है कि जो अमावस्या कर रहे हैं, है ना, जो पूरी रामायण कर रहे हैं, अमावस्या कर रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं, उनको हवन में होना जरूरी है, उनको हवन में बैठना होता है। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात, हवन में जिनके लिए हवन किया जा रहा है, जिनके लिए ये सारी विधि विधान से पूजा की जा रही है, उनको हवन में बैठना जरूरी है, क्योंकि उनके लिए ही हवन हो रहा है, है ना। तो हवन में उनका रहना अति आवश्यक है और उन लोगों के लिए ज़्यादा आवश्यक है जो किसी बीमारी से ग्रसित हैं, किसी और बाधाओं से ग्रस्त हैं, तो उनको तो हवन में बैठना ही बैठना, क्योंकि उनके लिए ही तो हवन हो रही है। तो गुरुजी का ये कहना है कि हवन में वो ऐसे व्यक्ति ज़रूर बैठें जिनको प्रॉब्लम है, बाकी उनके साथ उनके परिवार वाले भी बैठ सकते हैं, हवन कर सकते हैं, है ना, लेकिन उनकी उपस्थिति बहुत ज़रूरी होती है। और एक बात मैं बोलना चाहूँगी, मैंने pandokhar धाम के विषय में छोटी से छोटी बातें भी जितनी मुझे जानकारी थी वो मैंने बताने की कोशिश की है अपने वीडियो के थ्रू, है ना। तो पुराने जो वीडियोस हैं मेरे, उनको देखकर भी बहुत सारे लोग हैं, भैया हैं, दीदी हैं, है ना, ये करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, कमेंट करते हैं कि इसके बारे में बताएं तो इसके बारे में बताएं। तो एक ही बात मैं बार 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 कैसे बताऊं, एक एक व्यक्ति को एक ही बात बताना पॉसिबल नहीं होता ना। तो आप लोग जिनको जानना है इसके विषय में तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब आपके करते ही आपको मेरे सारे वीडियोस आपको दिखने लगेंगे, तो वो वीडियोस के थ्रू आप सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बाकी छोटी मोटी जो भी बातें होती हैं मैं कोशिश करती हूँ कि रिप्लाई तुरंत कर दूँ कमेंट की, लेकिन सबकी रिप्लाई मैं नहीं कर पाती, है ना, नहीं हो पाता। तो मेरे पास वहाँ के विषय में जो भी जानकारी है मैं आपको देती रहूँगी, और जितना हो सकता है मैं दे भी दी हूँ, और नई जानकारी जो भी होगी मैं आपको बताती रहूँगी। और उसके लिए आपको भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। जय श्री राम।